तो उन्होंने पीछे पलटने का इशारा किया तो मैंने पीछे पलट के देखा तो बड़ा सा बंदर वहाँ बैठा हुआ था और वो मुझे ही देख रहा था ऐसे। और जब मैंने देखा तो मुझे ऐसा हेलो जी, केम छो तमे? जय श्री राम, जय हनुमान। तो आज हम जानते हैं, चलिए जानते हैं आज कि क्या आपके साथ भी कुछ ऐसा हो रहा है। तो आज हम सात संकेत के बारे में जानेंगे। अगर ये सात संकेत में से थोड़े से भी अगर आपके साथ है, ऐसा कुछ अनुभव किया है आपने, तो समझ जाइएगा कि आप बहुत ज़्यादा लकी है। और जानते हैं कि क्या आपके घर पर हनुमान जी की कृपा है, क्या आप पर हनुमान जी का, आपके सर पर हनुमान जी का हाथ है या नहीं। अगर आप हनुमान जी की भक्ति करते हैं तो हमें जानना तो चाहिए ना कि क्या हमारे साथ हमारे भगवान है या नहीं। वैसे तो भगवान हमेशा हमारे साथ रहते हैं और वो कहते हैं ना कि उनके बिना एक पत्ता तक, उनकी मर्ज़ी के बिना एक पत्ता तक नहीं हिलता है। फिर भी चलिए, और इसमें से एक आध अनुभव मेरे भी है, ऐसे तो बहुत सारे हैं बट मैं यहाँ पर एक दो अनुभव मेरे भी शेयर करूँगी कि मेरे साथ क्या हुआ था और कब हुआ था, ठीक है। तो चलिए जानते हैं। तो यहाँ पर मैं बत, बताती हूँ पहला जो पहला संकेत है, जैसे कि जैसे शीशा टूट जाता है ना, कांच कई बार ना टूट जाता है, ठीक है, अचानक से, तो हम ना उसे अशुभ मान लेते हैं कि कांच टूट का, कांच का टूटना अशुभ होता है, अब कुछ गलत होगा ऐसा कुछ, तो ऐसा कुछ नहीं होता है और कांच का टूटना अशुभ नहीं होता है। तो एक तो ये संकेत होता है क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें होती है जैसे कि भगवान जी ना कई बार ना कुछ आपत्ति जो होती है ना, वो या तो शीशा टूटा तो उससे टल जाती है, तो ऐसा भी आप समझे कि कुछ कुछ बला थी जो ऐसी जो भगवान की कृपा से टल गई। तो आज से ध्यान रखिए कि अगर शीशा टूटता है तो आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है और ख़ुद को लकी समझना है कि भगवान आपके साथ है और उन्होंने आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है। और दूसरी संकेत है कि अगर आपके घर पर चिड़ियों का आना, पक्षियों का आना, आपके आंगन में पक्षियों का आना, आपके घर के आसपास पक्षियों का आना, ठीक है, क्योंकि पक्षी हर किसी के घर पर नहीं जाते हैं, तो अगर आते हैं आपको दिखाई देते हैं तो ज़रूर समझ लीजिए कि भगवान की कृपा आपके साथ है, भगवान जी आपके साथ है। वैसे आ, क्या हुआ होता है ना कि अब जब से मैं हनुमान भक्ति करने लगी हूँ, वैसे तो मैं हमेशा से ही करती हूँ और बचपन से ही मेरा भक्ति की तरफ बहुत ज़्यादा वो था झुकाव, पर अब जाके बहुत ज़्यादा चीज़ें स्पिरिचुअल मैंने सीखी है तो उसकी वजह से अब थोड़ा ज़्यादा हो गया है। तो अब क्या होता है कि अभी कुछ महीनों से ना मैं जा यहाँ हम लोग कुछ शिफ्ट हुए हैं ना, तो यहाँ हमें एक साल हो गए, ठीक है। तो अभी तीन चार महीनों से मेरे जस्ट खिड़की पे, जो मेरी किचन की खिड़की है ना, उस पर वो जो छोटी वाली गौरैया चिड़िया आती है ना, वो मैंने अभी तक यहाँ पर कहीं नहीं देखी थी, ठीक है। और कुछ दिन से वो छोटी वाली गौरैया चिड़िया मेरे वहाँ पर दिख रही है और दिखती है मुझे, उसके बाद फिर वो मैं एक दो बार देखती हूँ, उसके बाद फिर वो चली जाती है। और कबूतर वगैरह तो नॉर्मल ही है, वो तो आते ही है, लेकिन वो चिड़िया वो जल्दी नहीं दिखती है। और एक बार एक और पक्षी आया था जो काफ़ी देर, काफ़ी बड़ा था, नाम याद नहीं आ रहा मुझे उसका, लेकिन काफ़ी देर तक वो मेरे गेट पर ही बैठा रहा था। मैंने उसको पानी खाना वगैरह भी दिया था और वो काफ़ी देर तक वहाँ पर बैठा रहा था। तो ये भी शुभ संकेत होते हैं। या तो पक्षी आपके घर में अंडा दे दे तो वो तो बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। और मेरे मायके में ना एक बिल्ली है जो कई सालों से वहीं पर अपने बच्चे, उसके बच्चे होते हैं वहीं पर, उसका एक जगह हमारे घर में एक जो अलमारी होता है ना ऊपर साइड में, तो वो फिक्स है और वो वहीं पर उसके बच्चे होते हैं। और जैसे ही बच्चे बड़े होते हैं वो हमारे घर में ही हमेशा खेलती रहती है, घर में ही रहती है। जैसे ही उसके बच्चे बड़े हो जाते हैं सारे बच्चे निकल जाते हैं, लेकिन वो नहीं जाती है, वो रहती है वहीं पर। और तो ऐसा समझ ले कि आपके ऊपर भगवान की कृपा है, ठीक है। और अगर आपके घर पर कोई आ, मांगने वाले आते हैं, कोई भूखा आता है और कहता है कि मुझे सिर्फ खाना चाहिए, मुझे भूख लगी है, मुझे खाना खिला दो आप, और अगर आप उसे खाना खिला देते हैं तो उसकी जो दुआ लगती है ना वो बहुत ज़्यादा असरदार होती है, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो कोई अगर ऐसा दिखे और आपके दरवाजे पर आए खुद से तो आप ज़रूर उसे खाना खिलाएं। ये भी एक शुभ संकेत ही होता है, क्योंकि हर किसी के घर के दरवाजे पर ये लोग नहीं जाते हैं, तो ये भी शुभ संकेत होते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि हम, हमें जैसे हम जा रहे होते हैं बाहर और अचानक ही हमें भगवान जी की, भगवान जी के दर्शन हो जाए, रास्ते में मंदिर आ जाए और पोस्टर वगैरह दिख जाए भगवान जी के, या कहीं आरती सुनाई दे, या फिर कहीं रामधुन चालू हो जाए, बजने लगे, या फिर कोई होता है ना कि अचानक से जैसे कोई आके हन जय सिया राम बोल जाए, तो कई बार इस तरह के भी संकेत हमें मिलते हैं जो कि हमें पता नहीं होते हैं, लेकिन ये संकेत मिलने से भी पता चलता है कि भगवान जी आपके साथ है। और मेरे साथ तो ये अक्सर होता है। और जैसे ही मैं, मुझे कोई प्रश्न पूछना होता है ना कि मुझे ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो मैं बोल देती हूँ अगर हाँ है तो मुझे ये संकेत मिले और ना है तो मुझे कोई संकेत ना मिले तो मुझे उस प्रश्न का उत्तर उसी दिन सेम डे मुझे उसका आंसर मिल जाता है हनुमान जी के ज़रिए। तो ऐसा मेरे साथ बहुत बार हुआ है और मैं अपनी जो जो भी इस तरह की उलझनें होती हैं मैं ऐसे ही सॉल्व कर लेती हूँ। इसके बाद जैसे कि आपको मंगलवार और शनिवार के दिन हनुमान जी का वानर स्वरूप दिख जाए, उसके दर्शन हो जाए तो फिर तो पक्का आप मान लीजिए कि आपके सर पर हनुमान जी का हाथ है, उनकी कृपा आपके साथ हो रही है, आपके साथ है उनकी कृपा। और आ, मैं जब भी जैसे मैं मैंने कभी भी आ, संकल्प लेना शुरू किया है ना तो मंगल या शनिवार से किया है, ठीक है। और जब भी मैं लेती हूँ ना मुझे उस दिन हंड्रेड परसेंट वानर स्वरूप हनुमान जी का दर्शन होता ही होता है, चाहे मैं घर से बाहर निकलूँ या ना निकलूँ तो भी मुझे दर्शन हो ही जाते हैं। तो चलिए इसी से जुड़ा हुआ अब मेरा अनुभव मैं बताती हूँ। मैंने आ, किसी चीज़ के लिए संकल्प लेना शुरू किया था और वो मेरा पहला दिन था संकल्प का, और ऐसे मैं कर चुकी थी पहले भी, पर मुझे किसी और चीज़ के लिए करना था, तो वो मेरा सात दिन का संकल्प था संकल्प था, ठीक है। और मैं संकल्प पूजा वगैरह करके और मेरा सुबह का ऐसे ही रहता है, हनुमान चालीसा, सुंदरकांड वगैरह मैं सुनती हूँ, ठीक है। तो मैं आटा लगा रही थी और किचन में खड़ी होके और सुंदरकांड चल रहा था, मोबाइल मेरा साइड में रखा हुआ था, एक डब्बे के ऊपर मेरा मोबाइल रखा हुआ था और किचन का दरवाज़ा खुला हुआ था मेरा, और मेरे हस्बैंड और बच्चे दोनों अंदर रूम में थे। तो उन लोगों को पता चला कि बंदर आए हुए हैं बहुत सारे, तो उन लोगों ने मुझे इशारा करने की कोशिश की, लेकिन मैं हनुमान वो सुंदरकांड चल रहा था फुल साउंड में, मैं उसमें खोई हुई थी, मुझे ध्यान नहीं दिए पड़ा और मैंने सुना भी नहीं। इन लोग, ये मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कि बाहर आ जाओ, बाहर आ जाओ, वरना वो जो हनु हनुमान थे वो अंदर आ जाए, जो बंदर थे वो अंदर ना चले जाए, उनको डर था क्योंकि अंदर मैं थी, मैंने सुना नहीं उनकी बात। और वो <laughs> और क्या बताऊँ मैं, वो जो बंदर था ना बहुत बड़ा सा था और छोटा नहीं था, बड़ा सा था, वो डायरेक्ट किचन में चला गया और मैं वहीं खड़ी थी और मैं जस्ट मेरे मेरे से एक कदम की दूरी पर होगा, पता है किचन कितना <laughs> किचन तो ज़्यादा बड़ा होता नहीं है, तो किचन में चला गया। अब दो दरवाजे, किचन से एक रूम में जाओ, एक बाहर निकलने का दो दरवाज़ा है, तो वो जस्ट अंदर चला गया और मैं तो खोई हुई थी। उसके बाद फिर मेरे हस्बैंड ने आवाज़ लगाई तो मैंने पीछे पलट के देखा तो उन्होंने इशारे से बताया कि पीछे पलटो, तो उन्होंने पीछे पलटने का इशारा किया तो मैंने पीछे पलट के देखा तो बड़ा सा बंदर वहाँ बैठा हुआ था और वो मुझे ही देख रहा था ऐसे। और जब मैंने देखा तो मुझे ऐसा डर, बिल्कुल भी डर नहीं लगा, कस उस उस दिन मुझे पता नहीं क्यों बिल्कुल भी डर नहीं लगा, बहुत ही अपना सा लगा, बहुत ही जैसे होता है ना कि कुछ जैसा मिल गया, खुशी एक नहीं होती है, बहुत ज़्यादा खुशी उस दिन महसूस हुई। और मेरे हस्बैंड ने बाहर आने को कहा क्योंकि उनको तो डर लग रहा था, लेकिन मुझे डर नहीं लग रहा था। मैं चुप, मैं बिल्कुल धीरे से मैंने आटा आटा लगा रही थी मैं तो आटा वहीं रख दिया मैंने और मैं धीरे से जस्ट उनके साइड से ही जो हाँ वो बैठा हुआ था, बस उससे, मुझसे एक कदम की दूरी पे ही बैठा हुआ था। तो मैं बस चुप के धीरे से बिल्कुल आराम से वहाँ से बाहर निकल गई और फिर मैं बाहर आ गई। फिर मैं इन लोगों के साथ वहाँ खड़ी थी बाहर और फिर उसके बाद दो तीन मिनट वहाँ रहे और जैसे ही वो सुंदरकांड चल ही रहा था तो जैसे ही वो सुंदरकांड ख़त्म हुआ, वो निकल के बाहर चले गए। उसके बाद जाकर बाहर, किचन के बाहर जो हमारी बालकनी है, वहाँ जाकर बैठ गए। उसके बाद फिर मेरे हस्बैंड ने बोला कि मैं कितनी बार तुम्हें आवाज़ लगाया, तुमने सुना क्यों नहीं? तो मैंने बोला सुंदरकांड चल रहा था, मैं वो सुन रही थी। तो बोलते हैं, तुम सुंदरकांड सुन रही थी, वो बंदर भी आकर और सुंदरकांड सुनने लगा। मैंने बोला, देखो, अब मुझे नहीं पता कि ये क्या था, क्या नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा खुशी हुई थी मुझे उस दिन। और उस दिन से मुझे ऐस, इस तरह के जो अनुभव है ना, जैसे कहीं भी मैं अटकी हूँ ना तो मुझे तुरंत उसका हल मिल गया है और 24 घंटे के अंदर मुझे उसका सलूशन दे देते हैं हनुमान जी। और पता नहीं कैसे होता है ये सब, लेकिन ऐसा होता है। लेकिन और आज भी मंगलवार का दिन है और हर मंगलवार में पान का बीड़ा चढ़ाने के लिए हनुमान श्री राम मंदिर है तो वहाँ हनुमान जी के लिए पान का बीड़ा लेकर ज़रूर जाती हूँ, क्योंकि हनुमान जी का मंदिर, हनुमान जी हो और गणपति जी हो तो यहाँ पर आपको कभी खाली हाथ नहीं जाना चाहिए, कुछ ना कुछ ज़रूर लेकर जाना चाहिए। और जब से ये नया साल शुरू हुआ है तब से ही मैं पान का बीड़ा हर मंगलवार चढ़ाती हूँ। तो अभी भी शाम के समय मैं जाऊंगी चढ़ाने के लिए। तो सच्चे मन से अगर आप भगवान जी से कुछ भी मांगते हैं ना तो वो ज़रूर आपको देते हैं और विश्वास आपका पूरा हंड्रेड परसेंट होना चाहिए कि हाँ मैंने अब बोल दिया है तो मेरा ये काम हो ही जाएगा। आपका विश्वास बिल्कुल भी डगमगाना नहीं चाहिए। भले आपका वो वो काम बने या ना बने, अगर वो काम नहीं बन रहा है जो आपने सोचा है तो समझ लीजिए उससे भी कुछ अच्छा होने वाला है, तभी वो काम नहीं बना। आगे चलकर वो काम आपके लिए सही नहीं होता, तभी वो नहीं बना। तो इसमें भी आपको खुशी होनी चाहिए और भगवान को thank you हमेशा करें, हर चीज़ के लिए उनको thank you करें। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर ज़रा सी भी इस वीडियो से आपको हेल्प मिली हो तो प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर करिएगा और जय श्री राम ज़रूर लिखिए और आपको क्या अनुभव हुए हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and जय सिया राम।